हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत के महान ग्रंथों और कावियों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें, तिलक हमें पलत के संस्क्रांग चर्पपावन और हाएं लौ्त करें बी स्थीताराम चारित कर तिपावन पुने पुने कितने हो सुने तुनाए ये की प्यास मुझेत न बुचाए भाईया महाराच जनक पधा रहे हैं महाराच जनक कहा है। कहा है। राजमहल में प्रवेश कर रहे है। कर दो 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 झाल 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 आसन क्रहन कीजिये अन्धापुर में चलते हैं धब्तुर में आसना झाल दगना कि अन्धापुर झाल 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 यह झाल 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 साम महराच मैं आप पिहरदे की अवस्था समझता हूँ एक दुख्या पुत्री के पिता के मन में जो सैखड़ो प्रश्ण उठते हैं वो इस समय आपके मन में भी उठ रहे होंगे आप वो सारे प्रश्ण मुझसे पूछना भी चाहते होंगे कि मेरी पुत्री के साथ जो घोर अन्याय तुमने किया है वो किस कारण उसका दोश क्या था आप मुझ पर अमानुशी व्यवहार और एकनी सहाय इस्त्री पर अत्याचार कारोब भी लगाना चाहते होंगे पर अत्यों एक पुत्री का पिता होने की विवश्टा ने आपकी जिवह पर ताला लगा दिया है और आप चाहते हुए भी कुछ नहीं पूछ पाते हैं कि मुझे यही आशंका थे कि आप एक दिन कि यह सारे प्रश्ण मुझसे पूछने अवश्य आएंगे कि तो मैं क्या उत्तर दूंगा कि महराज कि आपके इन समस्त माउन प्रश्णों का मेरे पास एक ही उत्तर है कि आप जितने भी आरोप मुझे पर लगाना चाहते हैं वो सभी कि सत्य है कि मैं परमदोशी हूं कि मैं दोशी हूं आपका सीता का मैं अपना दोश स्विकार करता हूं आप आप इसके लिए जो भी दंड मुझे देना चाहें वो मुझे स्विकार है राम दंड तो स्वयंग तुम अपने आख को दे रहे हो इस से अधिक दंड मैं और क्या दूंगा मैं तो विधिना का ये खेल देख रहा हूं कि किस प्रकार एक महा मानो उस पाप का दन भोगता है जो पाप उसने किया ही नहीं मैं तुमारी ये तपोबों में देख रहा हूं जहां पर एक राजा अपने राज महल में रहते हुए भी साथ हो गया तुमारी ये अवस्था से मन में पीड़ा होती है और जो राज महल की माहरानी होकर निस्सहाए अवस्था में बनों में मारी मारी भड़कती फिर रही होगी उसकी और आपका थ्यान नहीं चाहता ये जो तुम सीता को निस्सहाए कह रहे हो उससे पता चलता है कि तुमने मेरी पुत्री को पैचाना ही नहीं मेरी पुत्री निसहाए नहीं है उसका सहायक है उसका धर्म और जिस्तरी की रक्षा उसका धर्म करता है वो कभी निसहाए और निर्बल नहीं रह सकती मेरी पुत्री सच मुझ असहाय होती तो उसी तिन उसका पिता उसकी सहायता के लिए आ जाता है क्योंकि उसी रात मुझे पता चल गया था उसी रात पता चल गया था फिर आप क्यों नहीं आये सिटा के यही आदेश था और आज भी मैं आया हूं सिटा का आदेश पालने के लिए सिटा का आदेश पालने क्याप सिटा से मिले हैं नहीं पिरादेश कैसा हुआ है जाने से पहले जब उसने त्याग करने लिया तब अपनी परिचारिकार के हाथ उसने मुझे ये पत्त्री का पेजी थी उसमें उसने अपना ये निरने और कारणों का पूरा विवरुन लेखा था ये पढ़कर आप उसके निरने से कैसे सहमत हो गए आपने यहां आकर उसका निरने बदलने का प्रयास क्यों नहीं किया तुम्हारे प्रयास क्या कम थे फिर तुम उसका निरने कैसे नहीं बदल सके तुम कैसे सहमत हो गए उसने अपने तर्क से मुझे विवश कर दिया इसी प्रकार उसमें मुझे भी परास्त कर दिया उसके आगे में हार गया परन्तु वह इस बलिदान से जहां तुम्हारे कुल का गवरव बढ़ा गई वहां मेरा सरुवी गरुसे उंचा कर गई इस पत्रिका को पढ़कर सीता की पूजा और वंदना करने को मन होता है उस पर सारी नारी जाती युग युगांतर तक गर्व करती रहेगी देखो देखो राम जाते हुए भी उससे तुम्हारी ही चिंता थी इसलिए तो उसने मुझे रोक दिया था देखो देखो राम जाने से पहले कितना मन करता है कि आपके श्री चर्णों की दर्शन करके जाओं कौन जाने फिर इस जीवन में यह अवसर मिले या ना मिले पर यदि आप यहां आएंगे तो राखव अपने को दोशी मान कर आपके सामने दृष्ट नहीं उठा सकेंगे मेरे पती आपके सामने लज्जित हो यह मैं नहीं सेहन कर सकती इसके लिए आप अयोध्या नहीं होएंगे उनसे कोई प्रशन नहीं पूछेंगे इसके लिए मैं अपनी शबत आपको देती हूं और एक बात की शबत आपको देती हूं यदि आप ये सुनें कि मेरे जाने की प्रश्चात रागव अपने आपको नहीं संभाल सके तो आप उसी समय अयोध्या आएंगे उन्हें सांथ्वना देंगे मेरे राम के पास इस समय कोई बड़ा नहीं है पिताश्री रहे नहीं माताय बहुत दूर है बाकी सब छोटे हैं अपना दुख वो किसे बताएंगे इस समय उन्हें आपके साहरे की बड़ी आवश्रक्ता होगी क्थद्द्द्द्द्द्द्ट इसलिए जब तुम्हारी अवस्था से विवश्ष होकर लक्षमर ने मुझे ये संदेशा पेजा कि तुमने कितना कठोर वद्ध द्रान किया है किस प्रकार तुम संसार से विरक्त होते जाते हो कि तुम्हार थाल तुम्हारा तुम्हार प्रहू मुझसे आपकी यम्मों बेदनस सही नहीं कई कभी अपने मन की बात तो कहते नहीं हम सब के सामने केवल मुस्कराते रहते हो एक मुस्कान से अश्रों की नदी पर बांद बांदा नहीं जाएगा किनारे टूट जाएंगे बहड़ा जाएगी सारी अयोद्य डूब जाएगी फिर क्या होगा कि इसी अशंकर से बहभीत होकर मैंने महाराज को संदेश बेजा रगुकुल की नाव मस्दार में है इसे आकर समालिये कि मैं तुम्हें यह कहने आया हूं कि मेरी पुत्री का बलीदान विफल मत करो उसने इतना बड़ा त्याक किया है तुम्हें आदर्श राजा सिद्ध करने के लिए जो अपनी प्रजा को सुख दे तुम दुख को अपना साथी बना लोगे तो दूसरों को क्या सुख दोगे और फिर तुम्हारी आत्मपीडा की तरंगे सीता जहां भी होगी उस तक का वश्य पहुंसती होगी अपनी विवलता से तुम उसे विवल करते रहोगे क्योंकि पति-पत्नी की आत्माएं एक गुड़ संबन में एक दुसरे के साथ जूड़ी रहती हैं सीता के लिए सीता के गर्ब में पल रही अपनी संतान के लिए तुम्हें अपने मन को पीडा के छेत्र से निखाल कर कर्म के छेत्र में लगाना होगा सीता की माता महरानी सुने नाने भी मुझे तुम से यही कहने के लिए का दे माता ने केवल संदेशा भेजा है स्वयम नहीं आई ठीक ही तो है जिस आयोध्य में सीता नहीं उस मृत नगरी में आकर वो क्या करते हैं नहीं नहीं ऐसी बात नहीं वह श्याना चाहती थी परंतु उसका स्वास्त ऐसी अवस्ता में है कि वह पलंग से उठ भी नहीं पाते क्या हुआ माता को बेटी का दुख को मां है ना मां से अपनी बेटी का दुख सहन नहीं होता जिस तिन पत्र मिला वो अपना कलेचा पकड़कर पलंपर बैठ कही और आज तक फिर नहीं उठी नहीं कि पीता की बाती उसका रिदे कठूर नहीं है और मां है मां मेरे पापों के फलुसरूप सभी पीड़ा भुगत रहे हैं वो मेरे लिए क्या सोचती होंगी कैसा निर्दई है राम हमारी पुत्री के साथ इतना बड़ा अन्याय हुआ है और वो जिसके कारण हमारी पुत्री इतना महानकष्ट भोग रही है वो दो घड़ी के लिए सांतों ना देने भी नहीं आया यदि आपकी आज्या हो तो मुझे उनकी सेवा में जाना चाहिए जदी ऐसा हो सकता है तो बड़ा उपकार होगा हम पर तुम्हारे जाने से महारा नी सुनेना को ठाठस बन जाएगी तुम्हें देखते ही शाहिद वो बच्चा है मैं ये चांदता हूं फिर भी अयोध्या के महराज को कि मिथिला बुलाने का साहस नहीं कर सका है कि महराज कि राम अयोध्या का राजा सही परंतु राम आपका पुत्र भी है पुत्र को आग्या देने में पिता ऐसा संकोच तब ही करता है जब उसे पुत्र में कोई खोट दिखाई दे मेरे में खोट तो होगा ही नहीं राम तुमारे मन में खोट की कल्पना करना भी पाप है मुझसे भूल हो गई मुझे ये संकोच नहीं करना चाहिए था तुमारे आने से महारानी सुने ना को जीवन दान मिल जाएगा अगर हो सके तो मेरे साथ ही चलो पुत्री मेरे साथ ही चलो मंगल भावन अमंगल भारी त्रव हो सुदशरत अजिर विहारी सीताराम चरीत अतिपावन बधुर सरस अरुपती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कियकी प्यास भुझत न भुझाए तरुपती न भावन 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 बधुझत अर्विए